Hello, good morning to everyone. आज हम यूनिट फाइव सेशन थ्री के बारे में डिस्कस करेंगे, जहाँ पे हमारी लर्निंग आउटकम्स जो है वो है fibre safety in trench and attenuation losses. तो फर्स्ट टॉपिक है हमारा फाइबर सेफ्टी इन ट्रेंचेस। तो जब भी हम ट्रेंचिंग में जो फाइबर केबल को इंस्टॉल करते हैं तो कुछ प्रिकॉशन जो है वो हमको लेनी चाहिए ताकि जो हमारी फाइबर केबल जो है वो बिल्कुल सेफ रहे हमारे ट्रेंचिंग के अंदर। तो ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ये ट्रेंचिंग का स्ट्रक्चर होता है, जहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे नीचे क्या होता है, सोइल होती है, उसके ऊपर जो है हम क्या करते हैं, कंक्रीट का स्ट्रक्चर बनाते हैं और उसी स्ट्रक्चर के अंदर जो हम अपनी ऑप्टिकल फाइबर केबल को जो है वो इंस्टॉल करते हैं ताकि उसे कोई हानि ना हो सके। तो यहाँ पे जो है कौन-कौन सी जो प्रिकॉशन जो हमको लेनी चाहिए जब हम फाइबर केबल को जो इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहली है हमारी जो बरीड केबल है वो इस तरह से जो है वो हमको जो है वो इंस्टॉल करनी चाहिए, लोकेट करनी चाहिए ताकि जो है उसको जो है कोई भी डिस्टर्बेंस ना आए। नंबर टू, हमेशा जो है वो जो ट्रेंचिंग होती है हमारी वो कहाँ पे इंस्टॉल होनी चाहिए, वो रोड साइड के साथ होनी चाहिए ताकि आने वाले टाइम में जो है जब भी कभी सरफेसिंग करनी हो रोड की या फिर रोड को जो है वो चौड़ा करना होगा तो उसके कारण जो है हमारी फाइबर केबल में जो है कोई प्रॉब्लम ना आए, यानी कि उसको भी एक्सटेंड ना करना पड़े, जहाँ पे है वहीं पे वो रहे। नंबर थ्री, जब भी हम फाइबर का जो रूट प्लान बनाते हैं तो उस रूट प्लान में जो है कभी भी जो है जो नेचुरल ड्रेनेज होते हैं वो इंटरफेयर नहीं करने चाहिए। अगर कर भी रहे हैं तो जो फाइबर केबल की जो डेप्थ है उसको जो है वो डैमेज ना करे, उसकी कवरेज को जो है वो कोई हानि ना पहुंचा सके, कोई अफेक्ट ना कर पाए, तो इस तरह से वो होने चाहिए। नंबर फोर है, जब हम फाइबर को इंस्टॉल कर देते हैं तो एक मार्कर जो है, इंग्लिश को क्या बोलते हैं, मार्कर टेप, वो जो है फाइबर के ऊपर जो है एक डिस्टेंस, पर्टिकुलर डिस्टेंस के ऊपर जो है वो इंस्टॉल कर लेनी चाहिए ताकि आने वाले टाइम में जो है जो फ्यूचर वर्कर हैं जब वो उसमें काम करें तो उनको ये मालूम हो सके कि इस जो वार्निंग टेप है इसके नीचे जो है वो फाइबर जो है वो इंस्टॉल है, ताकि वो आराम से जो है वो काम करें और फाइबर को कोई भी नुकसान ना पहुंचा पाए। तो ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं आप एक छोटा सा नीचे यहाँ पे बताया गया है कि जैसे ये हमारी क्या है, यहाँ पे सोइल है जो सबसे ऊपर रहती है, तो उसके नीचे क्या करते हैं हम एक डिस्टेंस यहाँ पे अप्रोक्सीमेट दिया हुआ है थर्टी सेंटीमीटर के ऊपर जो एक हमने केबल वार्निंग, वार्निंग टेप जो है वो बिछा दी गई है ताकि यहाँ से मालूम हो सके कि इसके नीचे जो है हमारी क्या है एक ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है इंस्टॉल है। तो उसके ऊपर एक डिस्टेंस बता दिया यानी कि एटलीस्ट फिफ्टी सेंटीमीटर उनके बीच में जो है वो डिस्टेंस होना चाहिए।
तो नेक्स्ट हम बात करते हैं Attenuation की। तो Attenuation क्या है, इसको बोलते हैं सिग्नल का जो है वो क्या होना चाहिए, क्षीण हो जाना, उनको क्षति पहुंचना। यानी कि जब हम लाइट सिग्नल ट्रांसमिट कर रहे हैं या कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल ट्रांसमिट कर रहे हैं, ये Attenuation जो है ज़रूरी नहीं है कि लाइट में ही आएगा, ये जो है इलेक्ट्रिकल सिग्नल भी आ सकता है। लेकिन यहाँ पे हम फाइबर की बात कर रहे हैं तो फाइबर में हम क्या भेजते हैं, लाइट सिग्नल भेजते हैं। तो क्या होता है, जो सिग्नल की जो पावर है कुछ टाइम के बाद जो है वो क्या होती है, वो रिड्यूस हो जाती है, जिसके कारण जो है वो Attenuation Losses जो है उसमें आ जाते हैं। तो ये Losses हैं, ये नेट किसी भी वजह से आ सकते हैं, यानी कि जो हम फाइबर को जो है इंस्टॉल करते हैं तब भी आ सकते हैं ये, या फिर जब फाइबर को जो मैन्युफैक्चर करते हैं तब भी ये Losses जो है उसमें फाइबर में आ सकते हैं। तो जैसा कि आपको यहाँ पे पिक्चर दिख रही है, क्लियर पिक्चर, जो ये वाली पिक्चर आपको दिख रही है, तो इस पिक्चर में देखो हमने दो यहाँ पे हमने एक मल्टी मोड फाइबर लिया, हमने एक सिंगल मोड फाइबर लिया। तो यहाँ पे क्या किया हमने, एक, एक सिग्नल ट्रांसमिट किया, जैसे हमने एक सिग्नल ट्रांसमिट कर दिया यहाँ से, इस तरह का हमने एक सिग्नल ट्रांसमिट किया। तो ट्रांसमिट करने के बाद क्या हुआ, कुछ समय के बाद जो है उसमें जो है जब हमने एंड में सिग्नल लिया तो इस तरह का हमको सिग्नल वहाँ पे मिला। तो इन दोनों के सिग्नल में देखेंगे तो काफ़ी डिफरेंस है, यानी कि जो स्टार्टिंग में जो पावर थी वो ज़्यादा थी, लेकिन जब एंड में हमको जो है वो सिग्नल मिला उसमें जो है कुछ हद तक जो है वो सिग्नल जो है उसमें लॉस हो गया, यानी कि लाइट का जो है उसमें लॉस हो गया है। तो इसी पूरे स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हम, Attenuation कहते हैं। अब जो नीचे वाला डायग्राम देख रहे हैं आप, जहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे जो है एक ऑप्टिकल सिस्टम है यहाँ पे, और यहाँ पर भी क्या है, एक ऑप्टिकल सिस्टम है। लेकिन बीच में आपको ये छोटे-छोटे दिख रहे हैं ना, ये क्या है, ये एम्पलीफायर है। जैसे जैसे डिस्टेंस इंक्रीज करता जाता है, सिग्नल वीक होता जाता है, हम क्या करते हैं वहाँ पे जो है एक एम्पलीफायर जो है वो लगा देते हैं, ताकि जो सिग्नल को फिर से जो है क्या करें, वो एम्पलीफाई करें और फिर से हमको जो है ओरिजिनल सिग्नल जो है वो प्रदान करें। लेकिन इसकी भी एक करेक्टरिस्टिक होती है कि ऐसा नहीं कि हम पूरे जो है वर्ल्ड में जो है फाइबर को इस तरह से एम्पलीफाई करके जो पहुंचा दें, नहीं, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। कुछ ही लिमिट होती है जहां तक हम उसको एम्पलीफाई कर सकते हैं सिग्नल को। तो Attenuation is the loss of optical signal due to absorption, scattering, bending and other parameter of optical fibre along over a distance. यानी कि जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी उसमें जो है कोई ना कोई Losses जो है उसमें आ सकते हैं।
जैसे ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर है जहाँ पे क्या ये हमारी क्या एक कंप्लीट फाइबर है, जहाँ पे हमने एक इनपुट सिग्नल दिया, तो यहाँ पे ये Losses आया तो इसको हम क्या एब्जॉर्प्शन Losses बोल दिया। यहाँ पे जो फाइबर को बैंड किया हमने, दो तरह के मतलब दो फाइबर को आपस में जोड़ा, तो यहाँ पे स्प्लाइसिंग लॉस आ गया। यहाँ पे कुछ इम्प्यूरिटीज़ आ गई, उसके कारण लॉस आ गया। यहाँ पे कोई बैंड हो गया तो उसके कारण कोई लॉस आ गया। अब यहाँ पे कोई पार्टिकल आ गया तो उसके कारण कोई लॉस आ गया। ये हीट्रोजेनियस स्ट्रक्चर हो गया फाइबर का, तो वहाँ पर भी कोई लॉस आ गया। तो ये बहुत सारे Losses हैं जो फाइबर में जो है वो आ सकते हैं। लेकिन आज हम जिन Losses के बारे में बात करेंगे वो फाइबर के अपने अंदर ही जो है वो Losses आ जाते हैं। तो वो किस तरह से आते हैं? तो पहला Losses है क्या हमारा, एब्जॉर्प्शन लॉस। तो जो एब्जॉर्प्शन लॉस होता है तो इसमें क्या होता है, जो लाइट एनर्जी है वो क्या होती है, वो कम हो जाती है। अब कम कैसे होती है? जो उसके अंदर आयन इम्प्योरिटीज़ होती है। जब फाइबर को मैन्युफैक्चर करते हैं तो मैन्युफैक्चर के कारण क्या होता है, कुछ उसमें डिफेक्ट रह जाते हैं, कुछ एटम्स रह जाते हैं। अब आपको पता है कि जो फाइबर केबल है वो किसकी बनी होती है, वो बनी होती है ग्लास की, कांच की। लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि जब हम उसको मैन्युफैक्चर करें वो हंड्रेड परसेंट जो है वो प्योर ग्लास रहे, उसमें कोई ना कोई इम्प्योरिटी आ सकती है क्योंकि वो मशीन में ही मैन्युफैक्चर हो रही है। तो उस मैन्युफैक्चरिंग में जो है, जो आयन्स इम्प्योरिटीज आ गई हमारे पास, या फिर कोई एटम्स आ गए उसमें आके, कोई एटम जो है उसमें जो है वो आ गए, तो इन एटम के कारण क्या होता है कि उसमें जो है एक फील्ड बन जाती है इलेक्ट्रॉन की। तो वो क्या करते हैं, जैसे ही हमारे पास यहाँ से लाइट पास हुआ, उसमें ये लाइट पास हुआ तो जो लाइट का सिग्नल था वो फुल था, लेकिन जब वो एटम से टकराया तो उन एटम में क्या हो गया, वो एक्साइट हो गए वो एटम, जिसके कारण क्या हुआ, उन्होंने एनर्जी को, लाइट एनर्जी को क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। एब्जॉर्ब करने के बाद क्या हुआ, हमारा जो सिग्नल है वो क्या हो गया, देखो यहाँ पे क्या हो गया, देखो वीक हो गया है। तो ये वीक हो गया, यानी कि उसमें जो है वो एनर्जी, उसकी पावर, एनर्जी पावर जो है लो होगी, जिसके कारण हमारे को एंड में क्या मिल रहा है, यहाँ पे जो हमारा एंड है यहाँ पे, यहाँ पे हमको लाइट जो है वो थोड़ी सी डिम मिल रही है। तो जिसके वो जिसके कारण ये हुआ, वो हुआ एटम इम्प्योरिटीज़ के कारण, यानी कि आयन इम्प्योरिटीज़ और एटम के कारण। तो उन एटम ने जो है एनर्जी को एब्जॉर्ब किया और जितनी एनर्जी बच गई वो उन्होंने आगे भेज दी। तो इसी को क्या बोलते हैं हम, एब्जॉर्प्शन लॉस कहते हैं। ये हमारे दो टाइप के होते हैं, एक इंट्रिंसिक होता है और एक्सट्रिंसिक होता है, यानी कि एक आंतरिक होता है, एक बाहरी होता है। नेक्स्ट है हमारा बेंडिंग लॉस। तो जो बेंडिंग Losses होते हैं ये कब एग्जिस्ट करते हैं, जब भी फाइबर जो है कहीं पे उसको बेंड किया जाता है, उसके कारण जो है ये Losses आते हैं। यानी कि जब फाइबर को इंस्टॉल कर रहे हैं तो उसी टाइम क्या होता है, कई बार फाइबर को जो है वो एक बेंड हो जाता है उसमें, यानी कि कई बार खींच रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो उसके कारण कोई बेंड आ सकता है उससे, तो उस कारण जो है उसमें Losses आ सकते हैं। <clears throat> तो ये दो तरह के होते हैं Losses, ये होते हैं एक माइक्रो बेंडिंग, एक होती है मैक्रो बेंडिंग। <clears throat> अब जो माइक्रो बेंडिंग होती है तो ये माइक्रो बेंडिंग जो होती है <clears throat> ये ये कोर में डिफेक्ट आ जाता है। जो हमारा कोर है तो कोर में डिफेक्ट कई बार मैन्युफैक्चर से भी आ सकता है और कई बार जो है कहीं पे जो है उसमें अपने हाथों से भी हम बेंड हो जाए तो उसके कारण कोर जो है डैमेज हो सकता है। ठीक है, तो जो माइक्रो बेंडिंग है, ये जो कोर में छोटा सा जो है क्या है, यहाँ पे देखो आप, एक छोटा सा बेंड आ गया है, जिसके कारण क्या हुआ कि आपको मालूम है जो कोर में लाइट ट्रेवल करती है तो कौन से प्रिंसिपल के ऊपर करती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो यहाँ पे देखो क्या हुआ, ये रिफ्लेक्शन का जो एंगल है ये थोड़ा सा चेंज हो गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोर में जो है छोटा सा कर्व है, जिसके कारण क्या हुआ, रिफ्लेक्शन का एंगल चेंज हो गया। अब सिग्नल जो है वो कोर में रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, वो कोर से जो है रिफ्लेक्ट हो गया, यानी कि बाहर चला गया, जिसके कारण जो वहाँ पे जो है वो फाइबर केबल में जो है लॉस आ गया। नेक्स्ट है हमारा मैक्रो बेंडिंग। और मैक्रो बेंडिंग क्या होता है? ये होता है जब फाइबर को जो हम क्या करते हैं, बेंड करते हैं, क्योंकि फाइबर को भी उतना ही बेंड कर सकते हैं जितनी उसकी लिमिटेशन है। उस लिमिटेशन से ज़्यादा बेंड करेंगे तो उसमें लॉस आ जाएगा। अगर फाइबर में जो है जैकेट भी लगी हुई है तभी भी जो है फाइबर में वो बेंड जो है वो Losses क्रिएट कर सकता है। तो इसलिए ध्यान रखें, जब भी अपना इंस्टॉल करना है फाइबर को तो उतना ही बेंड करना है उसको जितना उसको उसकी लिमिटेशन है। तो फर्स्ट यहाँ पे जो बेंड है, देखो ये क्या हुआ है, यहाँ फाइबर में जो है इस कोने में जो है जब हमने बेंड किया तो उसके कारण क्या हो गया, इसका जो है जो रिफ्लेक्शन एंगल है वो चेंज हो गया। चेंज होने के कारण क्या हुआ, जो रेज ऐसे ऐसे हमारी रिफ्लेक्ट करके आनी थी वो क्या हो गई, यहाँ से बाहर चली गई। तो इसी को क्या बोला हमने, इसी को बोला हमने मैक्रो बेंडिंग लॉस। नेक्स्ट है हमारा स्कैटरिंग लॉस। तो स्कैटरिंग लॉस क्या होता है, it occur due to the microscopic variation in material density. यानी कि जब हम फाइबर को मैन्युफैक्चर करते हैं तो जब उसका जो कोर होता है उसकी जो डेंसिटी है वो सेम होनी चाहिए, लेकिन क्या हुआ, उसकी डेंसिटी में क्या हो गया, कहीं पे वेरिएशन आ गई, और वेरिएशन के कारण क्या हो गया, वहाँ पे छोटे छोटे से पार्टिकल या कोई इम्प्योरिटीज या कोई डिफेक्ट, मैन्युफैक्चर डिफेक्ट जो है उसमें वो एग्जिस्ट कर गया, जिसके कारण जो है क्या हुआ, जैसे ही लाइट हमारी आई तो जब लाइट आएगी हमारी क्या होगा, इन पार्टिकल से जो है वो टकराएगी, तो क्या होगा, इनका जो रिफ्लेक्शन एंगल है वो चेंज हो जाएगा और जो लाइट जो है वो किसी भी डायरेक्शन को रिफ्लेक्ट हो जाएगी, वो चाहे इस डायरेक्शन को चली गई या इस डायरेक्शन को चली गई, वो किसी भी डायरेक्शन को रिफ्लेक्ट हो सकती है। तो इसी प्रकार के जो लॉस को जो है हम क्या बोलते हैं, वो स्कैटरिंग लॉस कहते हैं, जिसके कारण जो है वो लाइट वेव जो है वो चारों तरफ जो है वो स्कैटर हो जाती है, फैल जाती है। लाइट क्या करती है, फैल जाती है, और जिसके कारण जो है हमारे को जो है क्या है वो फाइबर के जो एंड में जो फाइबर जितनी मिलनी चाहिए, जितनी लाइट हमको एनर्जी मिलनी चाहिए, उस एनर्जी में जो वो कमी आ जाती है। तो इस प्रकार के Losses को क्या बोलते हैं हम, स्कैटरिंग Losses बोलते हैं। तो चलिए ये हमारा यहाँ पे टॉपिक फिनिश होता है। तो आप लोगों के लिए कुछ होम असाइनमेंट है। तो जैसे तीन क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं, what are the Losses in optical fibre cable, why attenuation happen, और write the trenching precaution during the O F C installation. तो ये आपने अपनी नोटबुक पे नोट करने हैं। Thank you. और आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स पे राइट कर सकते हैं। तो ओके, थैंक यू।